हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और न्यू वीडियो में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले Cerchar Abrasivity Test और Cerchar Abrasivity Index के ऊपर। तो दोस्तों रॉ, रॉक के Abrasivity को चेक करने के लिए ये एक टेस्ट होता है, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि एब्रेशन या Abrasivity होता क्या है। तो दोस्तों एब्रेशन या Abrasivity की बात करें तो ये दोस्तों एक क्वालिटी होता है या प्रॉपर्टी बोल सकते हैं किसी भी मटेरियल का कि वो दूसरे मटेरियल को कैसे स्क्रैच कर पाए या कैसे एब्रेट कर पाए, ठीक है। तो इसी को दोस्तों हम एब्रेशन या Abrasivity बोलते हैं। तो दोस्तों Abrasivity रॉक का और सॉइल का एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है दोस्तों, जो कि यूज में आता है एक्सकवेशन, टनलिंग में, अंडरग्राउंड कंस्ट्रक्शन में, Mining में और क्वेरिंग में। और दोस्तों Abrasivity वो दोस्तों क्वार्ट्ज, किसी भी रॉक मटेरियल में क्वार्ट्ज का, क्वार्ट्ज मिनरल का जो अमाउंट होता है उस पर भी डिपेंड करता है दोस्तों, ठीक है। अगर ज्यादा क्वार्ट्ज कंटेंट होगा तो Abrasivity भी ज्यादा होगा, ठीक है। और दोस्तों इसे टेस्ट करने के लिए बहुत सारे इसके टेस्ट होते हैं, जैसे Cerchar Abrasivity Test, जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो दोस्तों Cerchar Abrasivity Test एक लेबोरेटरी मेथड होता है जो कि रॉक के Abrasivity को चेक करने के लिए किया जाता है। और दोस्तों Cerchar Abrasivity Test से दोस्तों हमें Cerchar Abrasivity Index के बारे में पता चलता है, जो कि दोस्तों हमें, हमें, हमें हमारे लिए काफी यूजफुल होता है। जो हमारा एक्सकवेशन इक्विपमेंट है, ठीक है, उनके वियरिंग में, उनके वियरिंग का हमें पता चलता है, Mining में, टनलिंग में, ड्रिलिंग में, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो हमारा Cerchar Abrasivity Test है, ठीक है, इसके इक्विपमेंट के बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों आपकी स्क्रीन में एक इमेज दिख रहा होगा, ये जो अरेंजमेंट है दोस्तों, ठीक है, यही अरेंजमेंट यूज किया जाता है पता लगाने के लिए, Cerchar Abrasivity Index के पता, पता लगाने के लिए यही अपरेटस जो है इसे यही अरेंजमेंट यूज किया जाता है। तो दोस्तों इसमें हम एक स्टील पिन को यूज करते हैं जिसका ज्योमेट्री वो डिफाइंड होता है, उसका हार्डनेस, ठीक है। और दोस्तों उसे दोस्तों हम इस जो रॉक का जो रफ रॉक सैंपल होता है उसके ऊपर स्क्रैच करते हैं, ठीक है, टेन एम एम के डिस्टेंस तक स्क्रैच करते हैं दोस्तों, और उसमें जो लोड होता है वो सत्तर न्यूटन का होता है, ठीक है। फिर से समझते हैं कि दोस्तों इसको जो Cerchar Abrasivity Test के जो इक्विपमेंट में हम यूज करते हैं एक स्टील पिन, ठीक है, स्टील पिन यूज करते हैं जो कि दोस्तों स्टील पिन यूज करते हैं जो कि स्टैंडर्ड स्टील का बना हुआ होता है और उसमें 90 डिग्री कॉनिकल टिप होता है, ठीक है, बहुत शार्प होता है। और दोस्तों उसका जो डायमीटर है वो एटलीस्ट 6 एम एम का होना चाहिए, ठीक है, डायमीटर एटलीस्ट 6 मिलीमीटर का होना चाहिए। स्टैंडर्ड स्टील का बना हुआ होता है और 90 डिग्री उसका कॉनिकल टिप होता है। तो दोस्तों इस, इस टेस्टिंग में स्टील पिन का यूज करते हैं जिसका, जो कि दोस्तों रख जो रॉक सैंपल होता है, रफ रॉक सैंपल होता है, उसको दोस्तों 10 मिलीमीटर तक स्क्रैच करता है, ठीक है।
तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ देख सकते होंगे स्क्रीन में दोस्तों इमेज, ये अरेंजमेंट होता है। तो दोस्तों सबसे पहले हम एक रॉक सैंपल को लेते हैं, ठीक है, और उसको दोस्तों हम अच्छे से फिक्स कर देते हैं, वाइस होता है उसमें अच्छे से रख देते हैं, अच्छे से फिक्स कर देते हैं, और उसका जो लेटरल मूवमेंट होता है उसको रोक देते हैं ताकि लेटरल मूवमेंट ना हो, अच्छे से फिक्स कर देते हैं। उसके बाद दोस्तों एक डेड लोड उस जो पिन होता है शार्प पिन, उसके ऊपर दोस्तों एक डेड लोड अप्लाई करते हैं जो कि 70 न्यूटन का होता है, ठीक है। तो दोस्तों जो 70 न्यूटन का जो लोड होता है दोस्तों उस, उसको हम एक पिन, उसको पिन पर दोस्तों हम जो स्टील पिन होता है उसके ऊपर दोस्तों अप्लाई करते हैं और दोस्तों धीरे धीरे हम उस पिन को रॉक सरफेस तक लाते हैं। उसके बाद दोस्तों हम जो कॉनिकल टिप होता है, ठीक है, उसको दोस्तों 10 मिलीमीटर तक हम दोस्तों उसको डिस्प्लेस करते हैं, ठीक है, एक गिवन टाइम इंटरवल में 10 मिलीमीटर तक दोस्तों उसको हम स्क्रैच करते हैं, डिस्प्लेस करते हैं। और दोस्तों जब टेस्ट कंप्लीट हो जाता है उसके बाद दोस्तों पिन को हम, जो हमारा टेस्ट पिन होता है उसको केयरफुली रिमूव कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों जो शार्प पिन में जो फ्लैट वियर रहता है दोस्तों, ठीक है, उसको दोस्तों हम मेजर करते हैं और उसी के थ्रू हम CAI यानी Cerchar Abrasivity Index का पता करते हैं, ठीक है। तो जो Cerchar Abrasivity Index है उसको दोस्तों हम कैलकुलेट करते हैं। जो हमारा जो दोस्तों पिन होता है शार्प पिन, स्टील पिन, ठीक है, उसमें जो फ्लैट वियर होता है उसके डायमीटर को मेजर करके हम CAI यानी Cerchar Abrasivity Index का पता करते हैं। तो दोस्तों उसके फॉर्मूले की बात करें तो Cerchar Abrasivity Index का जो फॉर्मूला होता है वो होता है CAI equals to ten D, ठीक है, टेन टाइम्स इंटू डी। और डी दोस्तों यहाँ जो डायमीटर होता है, जो फ्लैट वियर जो शार्प स्टील पिन होता है उसमें जो वियर फ्लैट वियर आ जाता है उसके डायमीटर को दोस्तों मेजर करके उसको दोस्तों हम मिलीमीटर में मेजर करते हैं और उस, उसका वैल्यू यहाँ रखते हैं तो दोस्तों हमारा CAI यानी Cerchar Abrasivity Index कैलकुलेट हो जाता है। तो दोस्तों आपको यहाँ एक बात ध्यान रखना है कि जो डायमीटर है दोस्तों वो हमने यहाँ पर मिलीमीटर में लिया है, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखना है। हो सके एग्जाम में ऑप्शंस में दोस्तों आपका जो यूनिट है वो माइक्रोमीटर में हो या मिलीमीटर में हो या किसी भी यूनिट में हो सकता है, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि यहाँ हमने टेन डी हम ले रहे हैं जब हमारा डायमीटर जो हम मेजर कर रहे हैं वो मिलीमीटर में मेजर कर रहे हैं, ठीक है। सो दोस्तों ये था आज का वीडियो Cerchar Abrasivity Test के ऊपर और Cerchar Abrasivity Index के ऊपर। I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आगे भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाता रहूंगा। Thank you.